हेलो फ्रेंज आज मैं आपको एक ऐसी अप्लिकेशन के बारे में बताऊंगा जिससे आप गर बैठे ओनलाइन कम्पिटिशन एक्जाम की तियारी कर सकते हैं जिससे आपको कोई ट्यूशन सेंटर जोइन करने की भी जरुवत नहीं है और आप एक अच्छी तियारी घर बैठे कर सकते हैं तो आईए चलिए मैं आपको बताता हूँ वो कौन सी अप्लिकेशन है सबसे पहले आपको अपने फोन में प्लै स्टोर ओपन करना है और प्लै स्टोर ओपन करने के बाद सर्च बार पर क्लिक करके यहां पर आपको टी ओ डबल पी आर लिखोगे तै सबसे पहले अप्ले केसं आएगी तोप पर लर्निंग एप इस पर क्लिक कर देना है आप को और यह फ्रेंड इन्सटोर कर लें ही question में अबश्यार आपको ओपन करना है इसको कि अध्य मेरे लोगल्यन किया है पर आपको मैं लोग आउट करके बताता हूं हां तो फ्रेंड्स जब आप अप्ली करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा आएगा फिर आपको साइन अप करना है साइन अप में आपको अपने नंबर वगेरा जो डिटेल्स होगी वो डाल ली है तो मेरे साइन अप अल्रेडी किया है तो मैं लोगिन पर करूंगा लोगिन पर एक वाद यहां मैं अपना मोबाइल नंबर पूट करूंगा तो कंटिन्यू एक ओटीपी आएगा जो आपका फोन आपको डालना इसमें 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 फ्रेंड्स आपके जो भी कंपिटेशन एक्जामें जो जो सब्जेक्ट होते हैं वो सब इसमें आएंगे मै इंग्लीज रिजनिंग जनर्न नौलेज और लेगल स्टेडीज अब मैं फ्रेंड्स आपको बता तो इसका अप्लिकेशन को आपको कैसा कैसे यूज लेना है तो आपको पहले मैध पे जैसा अपन ने मैध पे क्लिक किया कि मैध के टोटल सारे चेप्टर यहां पर आज आएंगे और आपको जसफी चेप्टर की उस चैप्टर के टीचर अच्छे टीचर द्वारा आपको नोलेज मिलेगा और आप आसानी से सीख सकेंगे इसमें दोर लेंग्वेज में भी है यह इस पर करोगे तो इंग्लीज में लेक्चर आएगा और अगर आप हिंदी पर करेंगे तो आपको यही टीचर हिंदी में आपको सिखाएंगे ऐसे आप गर बैठे अच्छी एक त्यारी कर सकते हैं इसमा आपको कुष्टन सेट्स भी मिलेंगे जिसे आप अपनी त्यारी कर पाएंगे अगर आपको अच्छी लगए तो इसे आपको अपने फ्रेंट्स के साथ भी सेयर करें उनको भी बताएं और ये एक आसा नहीं पर जिसे आप गर बैठे त्यारी कर सकते हैं त्यांक्यू फ्रेंट्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और और हां शेयर जरूर करना क्योंकि ये अप्लिकेशन हर किसी के भी काम और भी किसी के काम आ सकती है प्लिस फ्रेंट्स सेर्ज करना ना बूले थैंक्यू एंड कमेंट बॉक्स में जरूर बताया आपको मेरा वीडियो कैसा लगा थैंक्यू